हेलो एवरीवन, हम पढ़ रहे थे अपना Compression member chapter. समझिएगा, Compression member का लगभग थियरी खत्म हो चुका है, उसमें एक टॉपिक बचा है लेसिंग और बैटिंग। अब देखेंगे सिलेबस देखेंगे तो Compression member के लेसिंग और बेटिंग में सिर्फ लिखा है no numerical ask been in examination, यानी उसका सिर्फ क्या पढ़ना है हमको, लेसिंग और बेटनिंग का पढ़ना है, सिर्फ थियरी पढ़ना है, सिंपल इंट्रोडक्शन पढ़ना है। तो 10 मिनट, मिनट का लेक्चर है, उसको हम लास्ट में ख़त्म करेंगे। उससे पहले हम क्या करते हैं, हम न्यूमेरिकल चालू करेंगे। समझिए, जितने लोग हमसे जुड़े हुए हैं किसी न किसी माध्यम से, Social media जैसे व्हाट्सएप, फेसबुक या फिर Instagram से, उन, उनको हम पूछे कैसा आपको समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो लोग कहे हमको समझ आ रहा है। तो हम क्या किए, एक क्वेश्चन दिए कि करके हमको भेजिए। तो कुछ लोग तो किए और कुछ लोग, कुछ लोग तो ऐसे हैं कि उनको यही नहीं समझ आ रहा है कि हम स्टेप कौन सा लगाएं। हम स्टेप आपका डिजाइन ऑफ Compression member का लगाएं कि हम स्टेप स्ट्रेंथ निकालने वाला लगाएं। तो ऐसा मत करिए, थोड़ा फोकस करके पढ़िए, ठीक है। ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मैक्सिमम लोग हम बता रहे हैं, मैक्सिमम लोग इधर उधर कहीं ना कहीं फंस जा रहे हैं। कुछ लोग तो प्रतिबल को ही माइनस में निकाल दे रहे हैं। तो छोटी छोटी गलतियां मत करिए, क्योंकि हम बहुत ईमानदारी से और बहुत अच्छे से आप लोगों को धीरे धीरे पढ़ाए हैं। तो थोड़ा आप लोग न्यूमेरिकल पर ध्यान दीजिए, क्योंकि RCC और STEEL एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जब तक आप न्यूमेरिकल नहीं प्रैक्टिस करेंगे तब तक इसका कंसेप्ट क्लियर नहीं हो पाएगा। और आपको बता दें कि सबसे STEEL का सबसे थोड़ा लेंदी जो न्यूमेरिकल रहता है वो आपका Compression member का रहता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। आप न्यूमेरिकल देखिए, आपको खुद समझ आएगा कि आपका डिजाइन ऑफ Compression member का स्टेप लगाना है कि स्ट्रेंथ निकालने का स्टेप लगाना है। समझिएगा क्या लिखा है, क्वेश्चन है कि एक असतत संपीड़ांग उपांग के लिए दो पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे छः एम एम कोणीय खंड दस एम एम गसेट प्लेट के दोनों ओर लगाते हुए खंड का संयोजन किया गया है। यानी समझिए, फिगर पहले बना लीजिए कैसा लगाया गया है। एक घसेट प्लेट है, घसेट प्लेट के दोनों ओर क्या लगाए हैं हम, Compression member, है ना। कौन सा कंप्रेशन है, इक्वल एंगल, क्योंकि कितने का है, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे मोटाई कितना है, आठ एम एम का किया गया है। उपांग की लंबाई कितना है, यानी लेंथ, लेंथ कितना मिला आपको, लेंथ मिला आपको तीन, तीन हज़ार एम एम, लंबाई कितना मिला आपका तीन हज़ार एम एम, तथा उसके प्रत्येक सिरे पर दो रिवेट द्वारा घसेट प्लेट से संबंध किया गया है। कितना रिवेट लगाया गया है, सिरों पे दो दो रिवेट लगाया गया है। पराभव प्रतिबल 250 न्यूटन प्रति एम एम लेते हुए उपांग के लिए सुरक्षित भार ज्ञात करिए। अब देखिए लास्ट में को क्या बोल रहा है आपका, सुरक्षित भार ज्ञात करिए, यानी आपका पूछ रहा है कि स्ट्रेंथ यानी वो बीम का क्या है, आपका बीम का सामर्थ्य कितना है। कहने का मतलब बीम का सामर्थ्य कितना है, या फिर वो कह रहा है कि ये बीम कितना भार ले सकता है। तो जितना बीम का सामर्थ्य लेगा वही तो भार लेगा।
तो बहुत लोग इसमें कौन सा स्टेप लगाए थे, हम भेजे थे तो बहुत लोग कौन सा स्टेप लगा के भेज दिए थे, डिजाइन ऑफ Compression member का। तो ऐसी छोटी छोटी गलतियां जब आप मुझसे पढ़ना है तो आपको नहीं करना है, ठीक है। चलिए न्यूमेरिकल लगाते हैं। फर्स्ट स्टेप क्या है कि आपका फर्स्ट स्टेप क्या होता है, इफेक्टिव लेंथ, यानी प्रभावी, प्रभावी लंबाई, ठीक है। इफेक्टिव लेंथ स्मॉल एल क्या होगा, दशमलव आठ पाँच है ना गुणे लंबाई, वास्तविक लंबाई तीन हज़ार। अब समझिएगा किनारे पर कितना रिवेट लगा है, दो दो रिवेट लगा है। किनारे पर कितना रिवेट लगा है, प्रत्येक सिरे पर दो रिवेट द्वारा घसीट प्लेट से संबंध किया गया है। तो दो रिवेट द्वारा किया गया है तो प्रभावी लंबाई इजकल टू क्या होगा, दशमलव आठ पाँच गुणे वास्तविक लंबाई, यानी तीन हज़ार गुणे दशमलव आठ पाँच कितना आ जाएगा, चौबीस सौ साठ। कितना आ जाएगा आपका, चौबीस सौ साठ एम एम। कितना आ जाएगा, चौबीस सौ साठ एम एम। आपका सेकेंड स्टेप क्या हो जाएगा, steel टेबल से, steel टेबल से क्या लेंगे हम, इसका गुणधर्म लिखेंगे, किसका, किसका लिखेंगे आपका Compression member का। तो आप जाइए steel टेबल में, steel टेबल में किसके लिए जाएंगे, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे छः एम एम के लिए, ठीक है। तो जाइए पेज नंबर, अब चले जाइए इक्वल एंगल में जाइए, पेज नंबर चार सौ अठहत्तर में जाएंगे तो आपको steel टेबल देखना आ गया होगा। क्या देखेंगे हम, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे छः एम एम के लिए, ठीक है। तो मेरा बुक थोड़ा फटा हुआ है, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे छः एम एम तो एरिया कितना मिलेगा steel टेबल से, पचहत्तर गुणे पचहत्तर गुणे छः एम एम कोणीय खंड के लिए क्या हो जाएगा, एरिया मिल जाएगा आपको। एरिया कितना है, पचहत्तर पचहत्तर छः, पचहत्तर पचहत्तर छः मिल जाएगा आपको आठ सौ छाछठ, आठ सौ छाछठ एम एम स्क्वायर। और क्या मिलेगा, I X X, I X X और I Y Y, I X X और आई वाई वाई क्या है, बराबर है। अब देखेंगे पचहत्तर पचहत्तर आठ के कॉलम संख्या छः में देखेंगे तो आ जाएगा आपका पैंतालीस दशमलव सात, पैंतालीस दशमलव सात सेंटीमीटर पे फोर। और क्या मिलेगा आपको, C Y Y, C Y Y और C x x equal angle में क्या है आपका, इक्वल है। तो C Y Y C Y X X कितना है, बीस दशमलव छः एम एम, बीस दशमलव छः एम एम, ठीक है। बाकी हमको देखना होगा तो आगे देखेंगे। अब समझिएगा, अब क्या निकालेंगे, स्टेप थर्ड निकालेंगे। स्टेप थर्ड, न्यूनतम परिभ्रमण त्रिज्या, न्यूनतम परिभ्रमण त्रिज्या, है ना, आर मिनिमम। आर मिनिमम क्या होता है समझिएगा, आर मिनिमम क्या बताए थे, जब सिर्फ एक ही एंगल लगा रहा था तो हम क्या करते, डायरेक्ट किससे निकाल उठा लेते हम, स्टील टेबल से आर वी बी को आर मिनिमम रख देते। लेकिन अभी घसेट प्लेट से कितना एंगल जुड़ा हुआ है, घसेट प्लेट से कितना एंगल, दो एंगल जुड़ा हुआ है, तो हम फार्मूला लगाएंगे आर मिनिमम का। क्या होता है, I minimum upon two A, है ना, I minimum upon two M. अब समझिएगा इक्वल एंगल में आई मिनिमम निकालेंगे। आई मिनिमम निकालने के लिए आपको क्या निकालना पड़ेगा समझिएगा, आई मिनिमम निकालने के लिए आपको आई एक्स एक्स निकालना पड़ेगा और क्या निकालना पड़ेगा, आई वाई वाई। इसमें से जो मिनिमम होगा उसी को रखेंगे हम आई मिनिमम। तो बहुत लोग प्रोसेस तो सही किए थे, आई एक्स एक्स भी सही निकाले थे और आई वाई वाई भी सही निकाले थे, लेकिन आई मिनिमम भी लिखे थे, लेकिन आई मिनिमम के जगह जो आई मैक्सिमम था उसको रख कर सॉल्व कर दिए थे। ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से देखिए, आई एक्स एक्स क्या हो जाएगा, टू आई एक्स एक्स। अब टू आई एक्स एक्स कैसे हुआ है ये तो आप जानते होंगे, क्योंकि पिछले न्यूमेरिकल में हम क्या कर चुके हैं आपको बता चुके हैं। तो टू आई एक्स एक्स समझिएगा, तो दो आई एक्स एक्स कितना है पैंतालीस दशमलव सात, तो कितना आ जाएगा, आ जाएगा आपका पैंतालीस दशमलव सात गुणे दो गुणे दो, इक्यानवे दशमलव चार, इक्यानवे दशमलव चार सेंटीमीटर पे फोर। अब आई वाई वाई क्या आएगा, समांतर अक्ष के प्रमेय से क्या होता है आपका, I small Y Y plus हो जाएगा ए एच का स्क्वायर, एच मतलब ए यक्स का स्क्वायर। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ से आई वाई वाई का मान कितना आएगा, आई आई वाई वाई कैसे आएगा समझिए, दो I Y Y, I Y Y कितना है, आई एक्स एक्स के बराबर पैंतालीस दशमलव सात, इसको एम एम में कर देंगे तो आ जाएगा दस पे चार एम एम प्लस ए का मान कितना है आठ सौ छाछठ, है ना, आठ सौ छाछठ प्लस यक्स। अब समझिएगा ए दूरी कितना है पचहत्तर एम एम, ठीक है। सी वाई वाई, सी वाई वाई कितना है यहाँ से लेकर यहाँ तक, सी वाई वाई कितना है बीस दशमलव छः, बीस दशमलव छः एम एम। इसकी मोटाई कितना है, इस घसेट प्लेट की मोटाई कितना है दस एम एम, लिखा हुआ कहीं कितना है देखिए दस एम एम दिया है, दस एम एम है ना। तो ये यक्स कहाँ से, यहाँ से, यानी बीस दशमलव छः क्या मिलेगा यक्स बीस दशमलव छः प्लस इसका आधा है ना, घसेट प्लेट का आधा क्या हो जाएगा आपका पाँच, तो हो जाएगा पच्चीस दशमलव छः एम एम। तो पच्चीस दशमलव छः एम एम क्या आ जाएगा यक्स का स्क्वायर, यानी पच्चीस दशमलव पच्चीस दशमलव छः का स्क्वायर है ना। तो आई वाई वाई, तो आई वाई वाई देखेंगे तो आप खुद अनुमान लगा सकते हैं या फिर हम निकाल ही दे रहे हैं आपके लिए, समझिएगा। आई वाई वाई का मान देखिए पच्चीस दशमलव छः का स्क्वायर, पच्चीस दशमलव छः का, पच्चीस दशमलव छः का स्क्वायर पच्चीस दशमलव छः गुणे पच्चीस दशमलव छः का, पच्चीस दशमलव छः का स्क्वायर, यहाँ क्या है, इंटू है, गुणे क्या हो जाएगा इसी में आठ सौ छाछठ हो जाएगा आपका आठ सौ छाछठ, ठीक है। तो कितना आ जाएगा, यह जाएगा दो, ये जितना आया यानी पैंतालीस दशमलव सात गुणे दस पे चार प्लस ये कितना आ जाएगा पाँच सौ सड़सठ पाँच सौ इकतालीस, ठीक है, पाँच सौ सड़सठ पाँच सौ इकतालीस दशमलव सात छः दशमलव सात छः, टोटल कितना आ जाएगा आपका पैंतालीस दशमलव सात गुणे दो आ जाएगा आपका, समझिएगा आई वाई वाई कितना आ जाएगा बीस दो सौ चार दशमलव नौ गुणे दस पे चार, एम एम पे आ जाएगा फोर, ठीक है, दिख रहा होगा। तो आपको आई एक्स एक्स कितना आ रहा है, देखिए आई एक्स आ रहा है, इसको एम एम में करेंगे तो कितना आ जाएगा, आई एक्स एक्स का मान इक्यानवे दशमलव चार गुणे दस पे चार एम एम पे फोर, ठीक है। तो आई एक्स एक्स इक्यानवे दशमलव चार आ रहा है और आई वाई वाई कितना आ रहा है दो सौ चार दशमलव नौ, तो मिनिमम कौन सा है आई एक्स एक्स है ना, मिनिमम कौन सा है आपका आई एक्स एक्स। और यही बात हम बार बार न्यूमेरिकल में कर रहे हैं, जब आपका इक्वल एंगल होगा, ठीक है, जब आपका इक्वल एंगल होगा तो आई एक्स एक्स मिनिमम आएगा। हम पिछले वीडियो में बताए थे या फिर एक दो वीडियो पीछे में बताए थे, क्योंकि आई एक्स एक्स में क्या होता है, इक्वल एंगल में क्या होता है, I X X I Y Y के बराबर होगा, तो इसमें क्या होगा, मिनिमम हमेशा कौन सा होगा आई एक्स एक्स। समझिए, जब घसेट प्लेट के दोनों तरफ, जब घसेट प्लेट के दोनों तरफ या घसेट प्लेट के एक ही तरफ इक्वल एंगल जुड़ा रहेगा तब उसका आई एक्स एक्स से क्या होगा, आई मिनिमम होगा। आई एक्स एक्स कैसे निकालेंगे, दो गुणे I X X, I X X से क्या होगा उसका आई मिनिमम होगा। लेकिन जब इसके घसेट प्लेट के दोनों तरफ या फिर घसेट प्लेट के एक ही तरफ का सेंस है, इस तरह का आ जाए मेरा, देखेंगे कराए थे इस तरह का न्यूमेरिकल, घसेट प्लेट के एक ही तरफ या फिर दोनों तरफ अनइक्वल एंगल जुड़ा हो, यानी अस्सी गुणे पचहत्तर गुणे दस, सौ गुणे अस्सी गुणे दस, है ना, समझ रहे होंगे। जब अनइक्वल एंगल जुड़ा रहेगा तब क्या करेंगे, आई एक्स एक्स भी निकालेंगे और आई वाई वाई भी निकालेंगे, उसमें जो मिनिमम रहेगा उसमें आई मिनिमम को रखेंगे, ठीक है। समझ आया होगा। जब अनइक्वल एंगल का कंडीशन रहेगा तभी हम सिर्फ दोनों प्रोसेस को करेंगे, नहीं तो आप कंसेप्ट आपको बिल्डअप हो गया होगा कि आई एक्स एक्स मिनिमम हो जाएगा, पर दो से गुणा करके यहाँ रख देंगे तो R minimum, R minimum is equal to रख देंगे हम, कितना आ रहा है इक्यानवे दशमलव चार है ना, इक्यानवे दशमलव चार गुणे दस पे चार अपान दो गुणे ए, ए का मान कितना आठ सौ छाछठ, तो आर मिनिमम कितना आ जाएगा इक्यानवे दशमलव चार गुणे एक दस पे चार भागा आठ सौ छाछठ भागा दो, कितना आ रहा है? अंडर रूट पाँच सौ सत्ताईस दशमलव सात एक। तो आर मिनिमम अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? अंडर रूट से बाहर निकालेंगे तो आ जाएगा बाईस दशमलव नौ। हम कितना मान ले रहे हैं? तेईस एम एम, ठीक है, बाईस दशमलव नौ आ रहा है, ये चलिए बाईस बाईस दशमलव नौ एम एम है ना, क्या निकल गया? Are minimum. अगला क्या होता है मेरा स्टेप, स्टेप फोर, स्टेप फोर क्या होगा? तनुता अनुपात, तनुता अनुपात लेमडा कितना होगा? लेमडा प्रभावी लंबाई कितना आया है मेरा? चौबीस सौ साठ, यानी प्रभावी लंबाई इजकल टू न्यूनतम परिभ्रमण त्रिज्या है ना। तो प्रभावी लंबाई चौबीस सौ साठ, प्रभावी लंबाई कितना है? चौबीस सौ साठ अपान न्यूनतम परिभ्रमण त्रिज्या कितना है? बाईस दशमलव नौ। तो लेमडा इजकल टू कितना आ जाएगा? ठीक है, दिख रहा है, लेमडा आ जाएगा चौबीस सौ साठ, चौबीस सौ साठ भगा बाईस दशमलव नौ, ठीक है, तो आ जाएगा एक सौ सात दशमलव चार दो। कितना आ जाएगा? एक सौ सात दशमलव चार दो। तो क्या करते हैं आप इसको नोट करिए, हम इधर मिटाते हैं तब तक, इसका तो कोई काम है नहीं। अब समझिएगा, अब किसके लिए है? एक सौ सात दशमलव चार दो आया है, तो लेमडा सौ के लिए और लेमडा एक सौ दस के लिए। हम निकालेंगे क्या? स्टील टेबल से अनुज्ञेय संपीड़न प्रतिबल। तो यहाँ लिखेंगे हम स्टेप फाइव, स्टेप फाइव क्या आ जाएगा? देखिएगा, स्टेप फाइव आएगा अनुज्ञेय, अनुज्ञेय संपीड़न, अनुज्ञेय संपीड़न प्रतिबल है ना, क्या आएगा? लेमडा लिखेंगे स्टील टेबल से, स्टील टेबल से लेमडा, स्टील टेबल से एफ ई दो सौ पचास के लिए, स्टील टेबल से किसके लिए? एफ ई दो सौ पचास के लिए। लेमडा इजकल टू सौ के लिए, और क्या हो जाएगा? लेमडा इजकल टू एक सौ दस के लिए, है ना। तो अब जाइए sigma A C, sigma A C, अब जाइए पेज नंबर एक सौ अड़सठ पे था, तो देखिए सौ के लिए मिल जाएगा दो सौ पचास में अस्सी, और एक सौ दस के लिए कितना मिल जाएगा आपका? बहत्तर। तो इसके लिए आ जाएगा आपका अस्सी न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर, और इसके लिए कितना आ जाएगा? बहत्तर न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। अब क्या लगाएंगे? अंतर्वेशन विधि, यानी इंटरपोलेशन मेथड, अंतर्वेशन विधि से, अंतर्वेशन विधि। अब क्या करते हैं, क्वेश्चन को मिटा रहे हैं, ठीक है। देखिए हिल गया कैमरा।
देखिए क्वेश्चन मिटा रहे हैं आप नोट करिए। चलिए देखते हैं क्या करेंगे। देखिए अब अंतर्वेशन में भी बहुत लोगों का डाउट है, अब थोड़ा कंसेप्ट थोड़ा नोट करके आप लोग पढ़ते रहिए, ठीक है। अब देखिएगा सबसे बड़ा वाला प्रतिबल लिखते हैं अस्सी, फिर क्या लिखेंगे दोनों का अंतर यानी अस्सी माइनस बहत्तर, ठीक है, अस्सी माइनस बहत्तर, फिर किसका अंतर समझिएगा, फिर समझिए किसका, सौ में से एक सौ सात दशमलव चार में से एक सौ सात दशमलव चार में से किसको घटा देंगे, एक सौ को, किसको घटाएंगे हम, सौ को, है ना, अस्सी माइनस बहत्तर। उसके बाद क्या होगा आपका एक सौ दस माइनस सौ, ठीक है, एक सौ दस माइनस सौ, देखिएगा क्या हो जाएगा, अस्सी माइनस इन दोनों का अंतर क्या होगा, किसका, अस्सी में से बहत्तर जाएंगे तो आ जाएगा आपका आठ, है ना, गुणे इसका आ जाएगा एक सौ सात में से सौ घटाएंगे तो आ जाएगा सात दशमलव चार बटा दस, दस भाग देंगे तो आ जाएगा आपका अस्सी माइनस आठ गुणे दशमलव सात चार। तो अंतर्वेशन विधि से प्रतिबल कितना आ जाएगा, दस आठ गुणे आठ गुणे दशमलव सात चार आ जाएगा अस्सी माइनस पाँच दशमलव नौ दो, ठीक है, तो आ जाएगा आपका अस्सी माइनस पाँच दशमलव नौ दो चौहत्तर दशमलव चौहत्तर दशमलव जीरो आठ न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। ये क्या था, अनुज्ञेय प्रतिबल। अब फिर क्या देखेंगे कि यदि आपका सिरे पर एक एक रिवेट लगा रहा था तो अनुज्ञेय संपीड़न प्रतिबल क्या करते हैं, दशमलव आठ गुणे चौहत्तर दशमलव जीरो आठ, लेकिन आपका क्या लगा है, दो दो रिवेट लगा है, तो अनुज्ञेय संपीड़न प्रतिबल में चेंजिंग नहीं होगा। डायरेक्ट हम निकालेंगे उपांग की यानी मेंबर का सामर्थ्य यानी भार वहन क्षमता क्या होगा, प्रतिबल गुणा क्षेत्रफल, प्रतिबल कितना है चौहत्तर दशमलव जीरो आठ गुणा क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कितना है आठ सौ छाछठ, आठ सौ छाछठ गुणे दो है ना, दो एंगल है, तो किससे हम गुणा कर देंगे दो से। देख लेते हैं उपांग का सामर्थ्य कितना आ रहा है, आठ सौ छाछठ गुणे दो कितना रहा आपका एक सौ एक सौ अट्ठाईस दशमलव तीन जीरो किलो न्यूटन, ठीक है। तो इतना आंसर आ रहा है आपका एक सौ अट्ठाईस दशमलव तीन किलो न्यूटन। तो कहाँ गया इसका, चलिए समझिए। तो ये आपका न्यूमेरिकल था, वेरी सिंपल था। अभी हमको बहुत देखिए ये हम बता रहे हैं आपसे ना कि ये Compression member बहुत थोड़ा लेंदी है न्यूमेरिकल, इसका तो हमको बहुत सारे न्यूमेरिकल लगाने पड़ेंगे, तो ये छोटी छोटी गलतियाँ मत करिए आप लोग, ठीक है। और बताइएगा ये क्वेश्चन समझ आया कि नहीं आया। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही बस।